Good morning students. Welcome to my another lecture on invertebrates biology. तो इससे लास्ट लेक्चर में हमने इसका बेसिक कंसेप्ट देखा था। आज हम इसका बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन और थोड़ा बहुत इंट्रोडक्टरी पार्ट दोबारा देखेंगे। इससे पहले कि आप पूरे पेपर को पढ़ें, इसका बेसिक आपको क्लियर होना ज़रूरी है। तो इनवर्टिब्रेट्स कौन से एनिमल होते हैं? वो एनिमल्स होते हैं जिनके शरीर के अंदर रीढ़ की हड्डी या बैकबोन नहीं पाया जाता है। कुछ बेसिक की बात करें तो कुछ साइंटिस्ट के नाम जो अक्सर क्वेश्चन पूछ ली जाते हैं, जैसे कि फादर ऑफ Zoology कौन है, अरस्तु जिसको इंग्लिश में कहते हैं एरिस्टोटल। बायोलॉजी टर्म सबसे पहले किसने दिया था? लेमार्क ने दिया था। और सबसे पहले स्पीशीज़ को इंट्रोड्यूस और डिफाइन किसने किया था? जॉन रे नाम के साइंटिस्ट ने। और दूसरा बाइनोमियल नोमेनक्लेचर किसने दिया था? लीनियस ने दिया था। और सेकेंडली अगर हम इसके क्लासिफिकेशन की हायरार्की देखें कि किस तरह से हम क्लासिफिकेशन को लिखते हैं किसी भी जंतु को, तो वो सबसे ऊंचा जो इसका टेक्सा है जिसको हम कहते हैं, तो वो है फाइलम। फाइलम के बाद हम उसको उसकी लिखते हैं क्लास, क्लास के बाद ऑर्डर, देन फैमिली, जीनस और स्पीशीज़। तो स्पीशीज़ क्योंकि लास्ट में आ रहा है वो सबसे छोटी या बेसिक यूनिट है किसकी, वर्गीकरण की। तो सबसे छोटी या फिर कह सकते हैं कि बिल्कुल बेसिक यूनिट ऑफ क्लासिफिकेशन क्या है, तो वो है स्पीशीज़। इससे पहले कि ये सारा हम पेपर पढ़ें और ये जो डिफरेंट वर्ड्स इसमें आ रहे हैं, जैसे फाइलम या क्लास है, इसको ये शायद आप जिन लोगों का हिंदी मीडियम में अगर उसको नहीं समझ पाते हैं तो एक बार मैं आपको इसका सारा हिंदी ट्रांसलेशन बता रही हूँ, तो आप प्लीज़ इसका इंग्लिश फॉर्म भी याद कर लें, क्योंकि आने वाले लेक्चर्स में इसको इंग्लिश टर्म ही मैं यूज़ करूँगी तो आप इसको समझ पाएंगे। तो फाइलम को हम हिंदी में कहते हैं संघ, सब फाइलम को हम कहते हैं उपसंघ, क्लास को कहते हैं वर्ग, सुपर क्लास का मतलब है अधिवर्ग, सब क्लास का मतलब है उपवर्ग, और ऑर्डर को हम कहते हैं गण, फैमिली को कहते हैं कुल, जीनस को कहते हैं वंश और स्पीशीज़ को कहते हैं जाति। तो इसको आप अच्छे से याद कर लें ताकि कभी भी एट प्रेजेंट और फ्यूचर में आपको ये इसमें प्रॉब्लम नहीं आए। तो जैसे ही हम इनवर्टिब्रेट एनिमल्स या अकशेरुकी जंतु के क्लासिफिकेशन की बात करते हैं, वर्गीकरण की बात करते हैं, तो क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हम इसके बेसिक लक्षण हैं उसको फॉलो करते हैं। तो ये डिफरेंट सात पॉइंट्स मैंने दिए हैं, उसके आधार पे हम इनवर्टिब्रेट्स का क्लासिफिकेशन पढ़ते हैं, वर्गीकरण पढ़ते हैं और उसकी लक्षण को डिस्क्राइब करते हैं। तो इस इसके हर एक पॉइंट के जो ये सात लिखे हैं उसका हर एक का मैं डिटेल आपको नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ाऊंगी। तो जो बेसिक्स ऑफ क्लासिफिकेशन है उसमें फर्स्ट पॉइंट जो है वो ग्रेड्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन के आधार पर, यानी कि संगठन की कोटियाँ, उसके आधार पर हम इन नौ फाइलम्स को क्लासीफाई करते हैं। दूसरा है एनिमल बॉडी प्लान, यानी कि बॉडी की ढांचा या संरचना किस प्रकार की है। फिर है उसकी एनिमल सिमेट्री, यानी कि उसकी बॉडी की सममिति कैसी है। देन फोर्थ पॉइंट जो होगा बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन वो है जर्म लेयर।
इसको हम कहते हैं हिंदी में जन स्तर। देन मेटामेरिक सेगमेंटेशन, यानी कि जो बॉडी में खंड पाया जाता है, खंड, उसके आधार पर। छठा है बॉडी कैविटी, जिसको हम कहते हैं सीलोम और हिंदी में उसको कहते हैं प्रगुहा। सातवां है इसका फॉर्मेशन ऑफ माउथ, यानी कि मुख का निर्माण। तो इस, इसको भी आप हिंदी और इंग्लिश को दोनों में ढंग से याद कर लें। अब आता है एक आपका मेन जो बेसिस है, एक ढांचा जिसको कहते हैं आउटलाइन कंसेप्ट, जिससे आप पूरे नो फाइलम्स का आउटलाइन समझ पाएंगे, उसकी संरचना समझ पाएंगे। तो ये आप छोटा सा आपको डायग्राम दिख रहा है, इसमें आप सबसे पहले आप देख रहे हैं कि जब हम एनिमल को, एक एक किसी भी जंतु को, सारे जंतु जितने भी अर्थ पे मौजूद है उसको वर्गीकृत करते हैं या क्लासीफाई करते हैं, तो उसको मेनली सबसे पहले दो पार्ट में विभाजित करते हैं। तो सबसे पहला जो है इसके अंदर, उसमें हमने रखा है जितने भी यूनिसेलुलर या ए सेलुलर जंतु है, यानी कि एक कोशिकीय जंतु जितने भी हैं, तो इसमें कौन से वाले फाइलम के जंतु आएंगे, जिसको हम कहते हैं प्रोटोजोआ, जो कि फर्स्ट फाइलम का फर्स्ट फाइलम है। दूसरे टाइप के जो जंतु होते हैं वो होते हैं मल्टी सेल्यूलर, यानी कि बहुकोशिकीय। इसमें जो हमने सारे रखे हैं मेटाजोआ, यानी कि ये ऐसे जंतु हैं जिसमें जो कोशिकाएं बहुत सारी पाई जाती हैं। तो इसके आधार पर आगे हम देखेंगे तो उसके जन स्तर आएंगे, यानी कि उनकी बॉडी के अंदर जितनी भी जर्म लेयर्स हैं उसके आधार पर। तो जर्म, जर्म लेयर के आधार पर हम देखते हैं कि सबसे पहला वो एनिमल्स हैं जिसको हम कहते हैं पोरीफेरा। इसके अंदर बॉडी कैसी होती है इसकी, पुअरली डिफाइंड टिश्यू लेयर, यानी कि इसकी जो शरीर की संरचना वो कोशिकाओं से बनी होती है, और अगर ऊतक की बात करें तो वो बहुत ही पुअरली डेवलप होता है। सेकेंड आप इसमें देख रहे हैं वो है डिप्लोब्लास्टिक। डिप्लोब्लास्टिक को हम रेडिएटा भी कहते हैं, यानी कि ऐसे जंतु जिसमें हम को दो जन स्तर की दो जर्म लेयर्स पाई जाती है, जिससे कि एक्टोडर्म और एंडोडर्म। और इस तरह के जंतु जनरली हम उनको क्या कहते हैं, रेडिएटा, मतलब इनकी शरीर के अंदर जनरली सममिति कैसे पाई जाती है, रेडियल सिमेट्री पाई जाती है। इसका जो एग्जाम्पल है वो क्या है, नीडेरिया और टिनोफोरा। नीडेरिया हम किसको कहते हैं, सिलेंट्रेटा को। तो तीन फाइलम हमने यहाँ देख लिए, प्रोटोजोआ, पोरीफेरा और सिलेंट्रेटा। नेक्स्ट हमारा इसमें आपको दिख रहा है कि तीसरी जर्म लेयर है वो है ट्रिप्लोब्लास्टिक, यानी कि ऐसे जंतु जिसकी बॉडी के अंदर तीनों जन स्तर पाए जाते हैं, जैसे कि एक्टोडर्म, मीजोडर्म और एंडोडर्म। तो इसके अंदर जितने भी बाकी के जो फाइलम्स बचे हैं वो सारे आते हैं। इसको हम जनरली बाइलेटरिया भी कहते हैं, यानी कि ऐसे जंतु जिसके अंदर जनरली सममिति कैसी पाई जाती है, बाइलेटरल, द्विपार्श्वीय, ठीक है। तो अब जो ट्रिप्लोब्लास्टिक है फर्दर अगर हम उसको देखें कि जो जो बचे हुए जंतु अब सारे कैसे हो गए, ट्रिप्लोब्लास्टिक हो गए। अब ट्रिप्लोब्लास्टिक को फर्दर हम क्लासीफाई करते हैं किस बेसिस पे, उसकी प्रगुहा के आधार पर, यानी कि जिसको हम कहते हैं सीलोम। तो सीलोम के आधार पर हम देखते हैं, इसको दोबारा हम विभाजित करते हैं किसमें, एसिलोमेट, सीलोमेट और सूडोसिलोमेट में। तो सबसे पहला जो है इसका अस एसिलोमेट, यानी कि जिसके अंदर किसी भी प्रकार की सीलोम नहीं पाई जाती है। तो इसमें कौन से एनिमल्स है, जितने भी प्लेटी हेलमिन्थ्स यानी कि चपटे कृमि जो आते हैं वो किसमें आते हैं, जिसकी बॉडी के अंदर सीलोम मौजूद नहीं है। फिर आता है आपका सूडोसिलोमेट, यानी कि सूडो के का मतलब एक तरह से सूडो का मतलब होता है फॉल्स, झूठी, मतलब ऐसा लग रहा है सीलोम लेकिन वो ट्रू सीलोम नहीं है। तो इस तरह के सीलोम सारे एनिमल किंगडम में या जितनी भी नौ फाइलम है उसके सिर्फ एक फाइलम में मिलता है, जिसको हम कहते हैं निमेटोड्स, निमेटोहेलमिन्थ्स या एस्की हेलमिन्थ्स, गोल कृमि। नेक्स्ट आता है हमारा सीलोमेट, यानी कि ऐसे जंतु जिसके अंदर वास्तविक रूप से सीलोम पाई जाती है, जिसको हम कहते हैं सीलोमेट। तो सीलोमेट जंतु के अंदर भी सीलोम के आधार पर हम इसको विभाजित करते हैं दो प्रकार में। पहला जो है इसका है साइजोसिल, दूसरा है एंट्रोसिल। साइजोसिल जंतु जो होते हैं इसको हम जनरली प्रोटोस्टोम्स भी कहते हैं और एंट्रोसिल जंतु को हम जनरली क्या कहते हैं, ड्यूट्रोस्टोम। तो साइजोसिल जो है उसको हम कहते हैं प्रोटोस्टोम क्योंकि उसकी शरीर में सबसे पहले जो जो होल होता है, एक छिद्र होता है, उससे माउथ का निर्माण होता है, फर्स्ट माउथ। और ड्यूट्रोस्टोम जो होता है उसमें जब गैस्ट्रुलेशन या एम्ब्रियोलॉजी आप देखेंगे तो सेकेंड होल जो होता है उससे क्या निर्माण, किसका निर्माण होता है, माउथ का निर्माण होता है। तो साइजोसील में आप जो जिन जंतुओं को रखेंगे या जिन फाइलम्स को हम रखेंगे वो कौन से हैं, एनिलिडा, आर्थ्रोपोडा, मोलस्का। दूसरा एंट्रोसील में जितने जितने आ, कौन से जंतु आएंगे जो जितने भी बचे हुए यानी कि इकाइनोडर्मेटा से लेके हमारे जितने भी आगे के कोडेट जंतु हैं यानी कि कशेरुकी जंतु है उनके अंदर कैसी सीलोम पाई जाएगी, एंट्रोसीलोम, यानी कि वो सारे जंतु कैसे होंगे, एंट्रोसिलस और एनिलिडा, आर्थ्रोपोडा और मोलस्का, इन फाइलम के जंतु कैसे होंगे, साइजोसिलिक। तो इस तरह से अगर आप फॉर एग्जांपल में अगर यहाँ पे लूँ कि एनिलिडा, एनिलिडा के अगर आपसे पूछेंगे कुछ सामान्य लक्षण बताऊँ तो सबसे पहले आप देखोगे एनिलिडा को कि एनिलिडा कहाँ पे रखा है, एनिलिडा में सीलोम को इसमें पाई जाएगी, आप बताओगे साइजोसिल, यानी कि इसके अंदर ट्रू सीलोम पाई जाएगी। दूसरा एनिलिडा किस तरह का जंतु है, ट्रिप्लोब्लास्टिक जंतु है और कैसा है, मल्टी सेल्यूलर जंतु है। तो इस तरह से आपको इससे एक जनरल आइडिया हो गया कि जो हमारे नौ फाइलम में जो शुरू होता है सबसे पहले प्रोटोजोआ, पोरीफेरा, फिर प्लेटी हेलमिन्थ्स, फिर निमेटोडा या एस्की हेलमिन्थ्स, फिर एनिलिडा, आर्थ्रोपोडा और मोलस्का।
तो ये आपका एक जनरल आउटलाइन क्लासिफिकेशन है। इससे नेक्स्ट लेक्चर में हम इस हर एक जो पॉइंट है उसका डिटेल में डिस्कशन करेंगे। So that's all for today's lecture. Thank you so much.